हेलो डिये स्टुडेंट गुड मॉर्णिंग नमस्कार रादे रादे स्वागत है वेटा आप सबका एक बार फिर डिपीस की ओर्लाइन क्लास में जैसा आप सबको मालूम है मैं आपको डैली साइंस बढ़ाने आता हूँ उसी प्रकार आज भी आ गया हूँ बैड जाइए तयार हो जाइए पैन पैंसिल बुक नौट बुक लेकर के पढ़ने के लिए आपको पता है हम चैप्टर कर रही थे थर्ड और मटेरियल्स वी डैली यूज ऐसा चैप्टर हमने शुरू किया था कि दैनिक जीवन के उप्योग आने वाली जो सामगरी होती है व आइनिल्स से हमारे को कौनसे फाइवर्स प्राप्थ होते हैं उसके बाद प्लांच चैप्र में पढ़ाता कपस के कैसे कपड़ा तयार किया जाताै रेशे से कपड़ा बनाना यह भी टिडेल में पढ़ा था सिके बाद में जूट बढ़ा था ञ vogलन weeen अधियास बढ़ाता हिस्ट्री ऑफ क्लॉथिंग आज बात करते बटा एक्सरसाइज पर नोड कर देना या एक्सरसाइज क्या एक्सरसाइज नोड करना है एक्सरसाइज में बात करूंगा पहला क्यूशन आपको पता है क्यूशन नमबर ए लगाना पहले और यह पेटा ओर एक्सरसाइज क्यूशन और पहला है नेव तो ती वाइपी यह टाइप्स आफ फाइबर्स या फाइबर्स यह पहला क्यूशन है आंसर इसका आगे लिखने जा रहा हूं क्या आंसर है आपको नेम लिखना है दो फाइबर्स के तो पहला लिखना एन ए टी यू आ रहे या नेचुरल एंड एस वाइएण टी एची टी आईची सिंथेटिक यही आंसर है पहले का आंसर नीचुरल एंड सिंथेटिक एक प्राकर्तिक है और एक संसलेशिद है नाव क्यूशन अंबर सकेंड ग्यू तो एक्जांबर्स आप मैनमीड क्लोथिं माटेरियल्स के मेड़ा दोनों ना आपको पुछाना दो एक्जांपल्स लिखना मैनमीड और दोनों ही मैनमीड है एक नाइलोन है एक पॉलिस्टर अब बाल करते हैं एक नुए क्रेंब के दोनों हैं सही कौन सा विकल्ब बात कर दें पहले इनुष्ण की मैं एक एक रेशम कीड किस पर रहता है किस की पतियों पर रहता है मलबरी का मिन सहतूत होता है इसकी पत्यों पर रहता है रिक्सम कीट इस कारण से पहले का आंस्वर ए हो गया फिर सेकेंड है सिंथेटिक पुछा है अब सिंथेटिक वाले एब्जॉर्बेंट थोड़ी होते हैं कूल भी नहीं होते हैं और रिंगल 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 का मतरव क्या होता पता ना जूरिया नहीं आती ऐसे कपड़ों के जो सिंथेटिक फाइबर के कपड़े होते हैं वह कपड़े रिंगल नहीं होते हैं उस पर जूरिया नहीं आती है इस कारण से रिंगल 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 नहीं है तो बिटा सी वाला नहीं है सी में है कौयर का मेंस होता नारियल जटा नारियल पर बाल होते हैं वह नारियल जटा नेचुरल फाइबर होता है फिर फोर्त का देखते हैं काघे लग्यदा कोजा नारियल फाइबर is open from इंसेंटस कौन सा प्राकर्ति2 किरेच़े से होता है एमको आता है तो लिख दो विटा ए और ए में ऐसा यह रूके शिल्ख या निरेशन प्राफ्ट होता है चुम्हिशन C की बात करते हैं C है विटा मैस्दा फॉलवीं M A T C H मैस्दा F O O O O W I N मैस्दा फॉलवीं मैस्दा फॉलवीं में पहला Column A दे रखा, Column B दे रखा है पहले देखो Column A में Polyster है, Rayan है और Nylon है Polyster, Rayan और Nylon Column A में क्या है? किदर देखो, 1 युशन सी लिख दिया मैंने और 1 1 के सामने कौन सा आएगा? ये लिकूंगार सिदा कौन सा आएगा? Nylon, Rayan पॉलिसरियतीनों क्या है? सिंथेटिक फाइबर है तो F आएगा, 1 के सामने F आएगा ठीके? इसके बाद में दूसरा, 1 के सामने F, दूसरा बिटा cotton, jute and silk, ये क्या है? cotton भी natural है jute भी natural है और silk भी natural है तो C आएगा क्या आएगा? second के सामने C आएगा अब आद करतें third थर्ड है बिटा fabric are made of fabric से नहीं कपड़े बनाए जाते हैं किन से बनाए जाते हैं? fiber से बनाए जाते हैं तो D आएगा third में D आएगा अब four number की बात करते हैं four number है cheapest natural fiber सबसे सस्ता हमने अभी बढ़ाता अकल परसों क्लास में जूट बढ़ाता ना जूट सबसे सस्ता natural fiber है तो cheapest fiber natural fiber में four के सामने JUTE आएगा JUTE कितने नंबर पर है JUTE पर है सर तो E आएगा अब five process of making yarn to fabric yarn को fabric में बदलना spining क्या लाता बिटा spining है A में A में spining फिर लास्ट कौन सा बचा six बचा है और बचा कौन सा है कि सर हमने अभी तक B नहीं लिखा है तो यहां लिख दू B यह लिख दिया B यानि क्या है B six है separating fibers from seeds by combine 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 यानि जैसे kanghi के द्वारा पकड़ करके बीजों से जो separate किया जाता fiber उसको क्या का जाता है तो उसको क्या का जाता है हाथ से चुनना का जाता है इसका मतलब घिनें का जाता है GI double N I N G इस परकार कितने क्यूशन कर ले बिटा पहला कर लिया A, B और C तीन क्यूशन कर लिए एक और करी लेते हैं D वाला देखो D में क्या है answer देना one word में answer in one word क्या एक पूशन लिए A, N, S W, R, answer answer in one word answer one word पहला पहला क्या है एक सब्द में उत्तर दीजिए कि किस में only for one word एक सब्द में उत्तर देना देवो एक सब्द में उत्तर process of separating fiber from stark of jute plant jute के पोदे के इस टार्ग से fiber को अलग करने का process हमने पढ़ा था ना rating R, E, T, T, I, N, G वो क्या था jute में ही प्राटा पड़ा था तो first में आएगा rating R, E, T, T, I, N, G दूसरा outer covering of coconut coconut का बाहर सबसे बाहरी cover क्या कहला था C, O, I, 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 Coyer हमने पढ़ा था ना C, O, I, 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 Coyer यानि नारेल जटा तो वो कोयरी outer part है अब covering of coconut का तीसरा तीसरा और तीसरा है process of making yarn from fiber fiber से yarn बनाने की प्रकरिया spiling कहलाती है बेठा SPI double N, I, N, G SPI double N, I, N, G spiling और last है largest silk producer in the world आपको पता ना चाइना CH, I, N, चाइना जहां से कॉरोन आया न वो वाला देश जहां से कॉरोन निकला है उस देश में largest silk production है वो सबसे ज़्यादा रेसम का उत्पादन करता कौन करता है तो चाइना देश करता है बिड़ा कॉर्स कर लिया कॉपिशन नमबर डी भी कर लिया फॉस में रेटिंग सेकेंड कॉयर थार्ड स्पाइण एंड पूर चाइना कॉपिशन कर वा रहा हूं या यह वाला कर देश क्या कर देश है इसाली जगार जैनरली मेंट बाई वेविंग और नितिंग याहं अ वेविंग और नीट याहन्स क्या बनाई जाते हैं वेविंग करके या नीटिंग करके हाँ वेविंग या नीटिंग करके क्या बनाई जाते हैं देखो बेटा क्या बनाई जाते हैं क्या कह रहा है क्युशन लिख दो पेटा स्वेटर लिख दो स्वेटर आर जैनली मीडी बाई स्वेटर बनाए जाते हैं अक्सर क्या बनाए ज案टे हैं वो दिकों पर पे हना वो लेडी स्वेटर बना रहे हैं वह यह वेविंग औरrendre यटिंग तो आपको लिख देना and इस डब्लू इएटी ए रहे नमबर थ्री स्वेटर और स्वेटर और जेनरली मेड बाई विविंग या नीटिंग प्लांट फाइबर can be obtained from पोदे के फाइबर हमारे को प्राप्थ होते हैं कौन से प्लांट से cotton and jute plant धर में एड़ी खारी जगा में तो cotton और दूसरी खारी जगा में JUT जूट निट्रल फाइबर हमारे को cotton के पोदे से और जूट के पोदे से प्राप्थ होता है लस्ट वाला कौन सा प्रासस है यान से cloth में convert किया जाता है यान होता है उस यान को cloth में convert करने का प्रासस वेविंग है बिटा चौतिक खाली जगा में W-E-A-V-I-N-G वेविंग यानि gwoon나 ही करना होता है तो बुनाई करने का प्रासस है जिसे आप दागे को कपड़े में बदल देते हो इस परकार कापी क्यूशन हमने कर लिए है ऐसा कहों तो पांस क्यूशन कर लिया A कर लिया, B कर लिया, C कर लिया, D कर लिया और जादा काम हो गया होगा आज नुमने पांच कुशन कर लिए ठीक है ना हाँ तो आपको होमग में एक कुशन करने सारे यह डाइरेक्ट आंसवर नोट करवाए है क्विशन आपको यह करना है तुकि आप समझदार बचे हो आप बड़े बचे हो इसी लिए यह में नोट करा हूँ होमग यही करना सारा यूशन ए टुई ए से लेकर ही तक सारे कुशन करने भी आंसवर अच्छा करना सुन्दर अक्ष्रमे करना कलगी क्लास होगी उसमें सौर्ट आंसवर की कुशन करेंगे एंड देन आगे लॉंग आंसवर ऐसे ऐसे करते जाएंगे अब बिटा चलता हूँ इसवर से प्रातना करूंगा आपको सुरक्षित रखे आपकी परिवार को सुरक्षित रखे तब तक ले बिटा बाबाई have a nice day thank you